हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं दिवेंद्र फड़नवीज दरसल भाजपा आलाक मान में दिवेंद्र फड़नवीज को बिहार चुनाव की कमान सौपी थी चुनाव से एन पहले फड़नवीज को चुनाव प्रभारी बना कर बिहार भेजा गया था ऐसे में चुनाव नतीजों के मुताबिक महराश्रा भाजपा में खुशी की लहर बनती है जहां भाजपा ने गटबंदन के गणीत के बीच कारगा जोडबागी करते हुए सबसे बड़े दल होने का गौरफ हासिल कर लिया है फणवीज ने जिस अंदाज से संगटन सर्फ चुनाव तयारी को अंजाम दिया आज उसके नतीजे सब के सामने है चुनावी सुख पुकाहट के साथ ही पार्टी ने दृत्यों के आदेश की अनुपालना में फणवीज ने बिहार में अपना डेरा जमा लिया था शुरवाती चरण में फणवीज ने जहां सीट पटपारे और टिकेट वितरन में महत्ती भूमी का निभाई तो संगटन के नीती नियनताओं के साथ मिलकर उन्होंने चुनाव की रननीती का भी सफल प्रबंदन किया महराश्रा का मुख्यमंत्री बनने से पहले विधानसबा चुनाव की दौरान फणवीज ही महराश्रा भाजपा की मुख्या थे तब उन्होंने दिन रात महनत का चुनाव का शांदार प्रबंदन किया था लिहाजा नतीजे भाजपा के हक में रहे और यूवा फणवीज को पार्टी ने इतुरुत्त के मुख्यमंत्री पत पर नवाजा तब से लेकर फणवीज लगातार भाजपा की धुरंदर चुनाव प्रबंदक के रूप में अपनी अमीट पहचान बनाने में अब तक खासे काम्याब रहे हैं यही वज़ा रही कि महाराजपा के पिछले विधान सबा चुनाव में भी देवेंदर फणवीज का प्रभावी चुनाव प्रबंदन बेहत कारगार रहा था तब भी भाजपा समूचे महाराजपा में सबसे बड़े दल के रूप में उभरी थी मौजूदा बिहा चुनाव के नतीजों की तस्वीर भी कमों बेश यही बयान कर रही है जहां गडबंदन के राजनीती के बीच पे फड़नवीज के चुनाव प्रबंदन के चलते भाजपा सबसे बड़ी ताकत बन कर उबरी है जाग रूप टीवी के लिए मुंबाई से खास रिपोर्ट